फाइनली इंडिया में भी डाइसन एर स्ट्रेट आ गया है जो बिना किसी हीटिंग प्लेट्स के खाली होट एर एंड लो टेमपरेचर से बालो को स्ट्रेट इन कर सकता है इंडियान एर स्ट्रेट थोड़ा सा अलग है जो भी कुछ आपको जानना होगा इस वीडियो में आपको सब बताऊंगी मेरे वेवी फ्रीजी हेर पे भी इसे इस्तेमाल करके दिखाऊंगी इसकी MRP है 45,900 रुपीज ये मेरे बालो को पिन स्ट्रेट नहीं करता ब्लो ड्राइड लुक देता है Dyson Air Wrapp इस हेवी बॉक्स में आया था जिसमें हम प्रोड़क्ट को स्टोर करके रख सकते हैं एक क्लीनिग ब्रश भी है पर Dyson Air Straight खाली कार्डबॉर्ड बॉक्स में आता है कोई cleaning brush भी नहीं है इसके साथ 2 साल की warranty and instruction manual आता है पर full instructions my Dyson app में ही मिलेगा एक heat resistant mat दिया है पर ये straighten up बहुत ज़ादा गरम नहीं होता and 3 seconds अगर इस्तेमाल ना करो तो ये अपने आप ही airflow off कर देता है तो heat mat के बिना भी ये कही भी safely रख सकती हूं Dyson dot in पे 10 days return policy है and mintra पे 14 days return policy ये जगा थोड़ा सा गरम होता है पर normal straightener के जितना नहीं यहाँ पे कोई भी straightening plates नहीं है ये इस type के बड़े वाले adapter के साथ आता है क्योंकि हमें इसे गीले बालों पे इस्तेमाल करना है यहाँ पे एक safety दिया गया है black वाला reset button है and yellow वाला test button तो पहले reset दबा के test button दबाना है फिर से reset दबा के इस्तेमाल करना है reset button pressed ही रहेगा अगर आपको reset button पे red circle या red light दिखाई देता है ये process फिर से करें बार बार हो रहा है तो Dyson help line पे call करना है हर कुछ महीने बाद आपको इस filter को खोल के धो के फिर से attach करना है straightener इस lock button को उपर नीचे करने पर open and close होता है इसे गीले बालों पे इस्तेमाल करने के लिए पहले roots को dry करना है उसके लिए इसे पहले on करना है इसे on करने पर कुछ seconds के लिए ये अपने आप clean होगा नीचे की तरफ रख के dry करना है इधर मैं बता दू के आपको अगर better finishing चाहिए तो roots को ऐसे थोड़ा heat देना पड़ेगा पर मैं cold air से ही अपने roots dry करती हूँ roots पे heat लगाना मुझे बिलकुल नहीं पसंद तो मेरे roots के करीब वाले बाल आपको थोड़े frizzy ही दिखेंगे heat protectant लगा के मैंने थोड़ा comb कर लिया है यहां मैंने around 50% wet hair पे इसे इस्तेमाल किया है पर आपको अगर better result चाहिए और बालो को भी कम damage करना है तो 80% dry बालो पे ही इस्तेमाल करें wet hair straight करने के लिए wet mode low air temperature 100 to 115 होना चाहिए मैंने पहले 100 try किया था ज्यादा गीले बालो की वज़े से बहुत बार repeat करना पड़ रहा था तो मैंने 115 में change किया टोटल दो बार heat से straighten किया फिर ये cold button select करके दो बार cold air से set किया बार बार आपको पूरा setting नहीं change करना है खाली cold button को on off करना है हर एक section को straighten करने के बाद तुरंत cold air से set करना है Dyson air wrap में roots and face पे बहुत hot air आता है जिसके वज़े से बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है और roots पे unnecessary heat लगता है air straight का vent नीचे की तरफ होने पर वो दिक्कत नहीं आती face या roots पे heat नहीं लगता dry hair को straighten करने के लिए dry mode, low airflow and boost mode select करना है ये भी set cold button प्रेस करके ही करना होता है this is how my hair is looking at the end मेरे बाल बाद में थोड़े से frizzy हो गए थे पर मैं next time कम गीले बालों पे इस्तमाल करूंगी air wrap भी बहुत ज़ादा गीले बालों पे अच्छे से काम नहीं करता, इस्तमाल करते करते हर कोई better होता है जैसे अब मेरे Dyson air wrap से किये गए curls एक हफता टिकता है झालों प्लाइक करते है